नमस्कार, मैं हूं जैनिश मसीह और आपका स्वागत है Public Asia News में। उत्तर प्रदेश के prayagraj में इलेक्ट्रिक सिटी बस के कंडक्टर हरिकेश विश्वकर्मा पर जानलेवा हमले के मामले की एटीएस जांच कर रही है। वहीं एटीएस की टीम ने एक बड़ा खुलासा किया है। एटीएस का कहना है कि आरोपी लारेब हाशमी ने बस कंडक्टर पर लोन वुल्फ अटैक किया था। बता दें, लारेब हाशमी बीटेक का छात्र है। पुलिस के अनुसार लोन वुल्फ अटैक की ट्रेनिंग आतंकी संगठन प्रशिक्षण के दौरान आतंकियों को देते हैं। इसमें हमलावर भीड़ भाड़ वाले इलाके, मार्केट जैसी जगहों पर अकेले घुस जाता है और हमला करता है। लारेब को लोन वुल्फ अटैक की ट्रेनिंग दी गई या फिर वो सेल्फ रेडिकलाइज है, इन दोनों ही एंगल्स की एटीएस जांच कर रही है। पुलिस के मुताबिक लारेब का कंडक्टर पर हमला कोई पुराने टिकट को लेकर पैसों का विवाद नहीं है, बल्कि लारेब कट्टरपंथ और जिहाद की राह पर था। लारेब ने ट्रेंड आतंकी के तौर पर इस लोन वुल्फ अटैक को अंजाम दिया। लारेब की इंटरनेट हिस्ट्री से पता चला कि वो पाकिस्तानी मौलवी रिजवी, कट्टरपंथियों की तकरीरें, जिहाद से जुड़े आर्टिकल्स, तालिबान के नरसंहार करने वाले वीडियोस, इजराइल फिलिस्तीन से जुड़े वीडियोस लगातार सर्च करता और देखता था। पुलिस अब लारेब के मोबाइल और लैपटॉप की फोरेंसिक जांच करवा रही है। साथ ही लारेब की ट्रैवल हिस्ट्री की भी जांच की जा रही है कि वो पिछले साल कुछ समय में किस किस से मिलता था, कहां कहां गया। पुलिस इस बात का भी पता लगा रही है कि इस पूरे मामले का कनेक्शन उदयपुर कन्हैया कांड से तो नहीं है या किसी आतंकी संगठन ने लारेब को रेडिकलाइज किया है। लारेब हाशमी ने पुलिस को बताया कि वह mafiya atiq ahmed का फैन है। लारेब अतीक की तरह दबंग और बड़ा आदमी बनना चाहता है ताकि उसका भी नाम हो। इसी वजह से उसने अतीक की तरह सिर पर सफेद साफा बांधना शुरू कर दिया है। लारेब ने बताया कि अतीक की मौत पर भी वह काफी दुखी हुआ था। उसने यह भी कहा कि उसको पुलिस पर विश्वास नहीं है और उसने अपना बदला पूरा कर लिया है और अब वह आराम से सो सकेगा। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए देखते रहें Public Asia News. धन्यवाद।